ICC Men's T20 World Cup की बात करेंगे मुकाबले जारी है qualifying rounds के बाद आप जो group matches स्टार्ट हो चुके है सबसे बड़ा टाकरा संडेक होने जा रहा है पाक, भारत, टाकरा सबकी नजरें इस match पर है और ये भी का जा रहा है कि उस दिन बारिश भी confirm है 96% जो है वो rain की prediction as in लोगों ले tickets वगेरा जो है न वो फॉरन से खरीब दिये वे और लोग बहुत जादा excited है लोग तजिये दे रहे है आपका, आपकी क्या wish है के बारिश हो, जिन जाना हूँ मैं बिल्कुल नहीं चाहती के बारिश हो क्योंके लोग बहुत जादा excited है और हम जो हैने समाच को देखने के लिए अच्छा आप मैश देखने के लिए के मैच हो, और अगर हो तो फिर पाकिस्तान जीते, अगर हमने नहीं जीतना तो बारिश होती है अच्छा इरफान साब, शाहीन अफरीदी ने स्कॉर्ट जॉइन कर लिया है, टीम पर क्या असर पड़ेगा? देखें, ये एक ऐसा यूनीकनेस इसकी है, शाहिन शाह फ्रीदी की, कि ये शाहिद दुनिया में ऐसा बालर है, जो अपने 80% मैच के अंदर पहले अवर में आउट कर लेता है इसका जो फेर एलिमेंट बाकी टीम के अदर आता है, वो ये एक ऐसा, इवन ओडिया हो, टी ट्वेंटी हो, टी ट्वेंटी में थोड़ा ज्यादा हमें उसमें नजर आता है, मज़ा आता है, कि वो पहले और के अंदर आउट करते हैं, तो ये अभी जिस तरह हमने देख भ जाल है कि पाकिस्तानी जो बालिंग लाइन अप है, वो मजीज प्रेंफन भी होगी, और इसमें जो हमारा पेस एटाइक जो लाइक कर रहा था, डेस बालिंग के अंदर भी, वो भी इंप्रूव होगा, इर्फान साब प्लेइंग 11 में कोई चेंज करेंगे कप्तान साब य क्योंकि उनका रिहाब चल रहा है, उनकी भी यही निउस आई थी, कि एक दो मैचिस में शायद उनको रेस्ट दिया जाए, तो यह अब दिखना पड़ेगा, दोनों में से कौन फिट होता है, और किसको पहले मैच में चांस दिया जाता है, बट मेरा माना यह है, कि फखर को बाबर और इजवान जासा है, तो हमें तेज खेलने वाला ज़रूर चाहिए, जो नमबर टीम पर ही अटलीस आके तेज खेले, इंडियन टीम को किस तरह देखते हैं, अप उनका प्लेइंग 11 मुझे तो ज्यादा स्टॉंग लग रहा है, उनकी टीम बड़ी बैनस नजर आ रेटमेंट देख रहा था, वो ये कह रहे थे कि शायद ये विरात कोली का और रोइच शर्मा का लास्टी 20 वर्ड कफ और इसके बाद वो रेटैर्मेंट ले ले ले, अच्छों ने कहा कि हमने 2007 में बिलकुल नई टीम बनाई थी, इसमें धोनी की कैप्टन सी में टाइटल जीता था, उसमें टाइम गंगुली थे, कैप्टन और इसी तरह रेडूलकर थे, ड्रेवर्ड थे, बहुत बड़े नाम थे, बट हमने इसको देखा, इंडियन बोर्ड ने समझा के यंग्स्टर की गेम है, तो यंग्स्टर इंडक की है, तो ये सेनियर को हम एक लास चांस ये लास गो दे रहे हैं, और मेरा ख्याल है कि ये उनका ठीक डिसीन होगा, उनके बोर्ड का भी, और मेरा मानना ये है कि वाबर जैसे हमारे पास नमबर वन है, स्टाइक रेट पे बात होती है, ये यंग्स्टर की गेम है, इधर यंग्स्टर को आना पड़ेगा, स्टेप मैचेस में आप लेख लेए, तो ये अब जो गेम नजर आरी है, टी-20 जिस तरह के एक फास्ट मोड पे जा रही है, तमाम टीम यंग्स्टर को ज्यादा बैंक करेंगी, उन्हीं पर रडाय करेंगी वो, छीक हो गया है, सूपर 12 मरे ले जा रही है, इरफान साब, उसमें भ मैचेस के थोड़ी सी बात करनें, तो वेस्टन डीज क्वालिफाइग कर चुक है, नीदर लेंड कर चुक है, मेरा ख्याल है, यही दोनों टीमें डिजर्व करती थी, ज्यादा अच्छी क्रिकट खेल रही थी, और मेरा ख्याल है, अगर हम चारों टीमों में से देखें तो आगे क्वालिफाइग करेंगी, और आज हमें पता चल जाएगा कि कल से जो सुपर 12 के मैचिस होने जा रही है, कौन सी चार्टी में होगी दो, तो हमें कल पता चल चुकी है, और आज भी रुमेनिंग 2 टीम का पता चल जाएगा, तो मेरा ख्याल है कि कल से एक बड़ा जब करने भी यह का, देखें, on the given day, जो अच्छा परफॉर्म करता हो जीता, और T20 तो बहुत एक किसम आप समझने के बहुत अनप्रडिक्टेबल किसम की गेम है, एक आदा स्पेल किसी का उटस्टेंडिंग हो जाए, किसी की बैटिंग के अंदर कोई 2-4 वर अच्छी इन दोनों में से कोई एक, ये 5 टीमों में से 4 तो मुझे नजर आ रही हैं कि 4 कन्फर्म जो आएंगी सुपर, समी फाइनल के लिए जरूर क्वालिफाइ करेंगे, बट अगेन ये कंडिशन जरा डिफरेंट है, थोड़ा सा इसमें हर दिन आपको डिफरेंट तरह की अन्व तो ये चीज़ रखके आपको अपनी गेम प्लानिंग करनी पड़ेगी, इसमें मेरा ख्याल है कि आपकी जो इसको सूचना पड़ेगा, कि हर टीम इसमें जरूर वरक आउट करेगी कि प्लान A, प्लान B क्या है आपके पास, या इवन प्लान C क्या है, अगर आप 20 ओवर की बैटिंग और बाॉलिंग के अंदर, फिल्डिंग भी इतना ही एक्वल पार्ट है, और इन कंडिशन के ऊपर जहां पर ग्राउंड्स हम देख रहे हैं, काफी बड़ी है, बाउंडरी का जो डामेंशन है वो लंबी है, तो उसमें फिर आपका जो डे लाइट मैचीज है, डे नाइट मैचीज हैं, उसके अंदर आपको कैचिंग ठोड़ी मुश्कल होती है, तो फिर उसमें ये है कि आपका ऐसे फिल्डर जो बाॉंडरी के अंदर अच्छे फिल्डिंग करते हैं, उनकी प्लेस्मेंट बड़ी इंपॉर्टर्स रखती है, फिर आपकी जो सरकल के फिल्डर्स हैं, वो भी आपको बड़े अप्रोप्रियेट फिक और चूज वाला सिस्ला कार करना पड़ेगा, तो ये अवर आल एक पूरा क्विनेशन डिवलप करना पड़ेगा, हमने अपनी दो सीरिस जो लास्ट हा रही है, इशेक आपका फाइनल की बात करें, इंग्न के बेस पे होती है, फिल्डिंग एक ऐसी चीज है जो पैशन के साथ होती है, जिसका जितना ज्यादा आप करते जले जाओगे, उतना ज्यादा ये इंप्रूव होती जाएगी, तो ये हमारी एक टेनेंसी, अनफॉचिनेटली हमारे कल्चर में डाइव करना, फिल्डिंग क के अंदर जो बड़ी टीम हैं जिस तरह वो इसको इंपोर्टनस देती हैं, हमें भी देनी पड़े ही, बिल्कुल सही, नेक्स्ट होने वाले मुकाबले की भी थोड़ी बात करते हैं, भारती टीम पाकिस्तान नहीं आना चाहरी और काहरी है के नूट्रल वेन्यों परी मैच अब कल भी उनके जो चेर्मेन हैं उनका ये कहना है कि ये फैसला वजिरित दाखला करेंगे, कि भारती टीम जाएगी खेलने या नहीं, आपको क्या लग रहा है, आएगी भारती टीम खेलने, देखें, बड़ी एक अन्फोर्चिनेट किसम की स्टेटमन्ट थी उनकी तरफ करनी नहीं चाहिए तो और इस मसले में भी नूटरल रहना चाहिए था, बट वो बड़ा किसम की स्टेटमन्ट है हमारे PCV चेर में नमीज राजा की तरफ से अची स्टेटमन्ट है, अगर आप नहीं आएंगे तो हम भी फिर सोचेंगे, कि हम भी पार्टिस्पेशन की चला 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 जा रहा है चाहिए कोई इवन्ट हो, कोई और मैटर हो, हर जिगा पर डंट कर रहा है, तो हमें भी इस पर बड़ा पका स्टांस देना पड़ेगा, देखे ना जब ऑस्टेलिया आ सकती है, इंग्लेंड आ सकती है, दुनिया के तमाम टीम्स आ रही है, तो भ में लास टाम आये थे, वो भी भी बात करते हैं, कि हमें जो स्टेलिटी पाकिस्तान में मिली, जो वेलकम हमें इदर मिला, वो हमें दुनिया के किसी कंट्री में नहीं मिला, मुझे खुद याद है कि मैच देखने के थे तो जब इनकी टीम ग्राउंड की तरफ आती थे, द सरहदों की हमारी डिविजनिंग या, उसको स्पोर्ट्स में ना लाया करें, कमज कम स्पोर्ट्स में स्प्रेट दिखाना चाहिए